है फ्रेंड्स और कैसे हैं आप सब आपका मेरे चैनल हिस्ट्री बॉफ में एक बार फिर से स्वागत है और प्लीज गाइस मेरे चैनल को जल से जल सब्सक्राइब करें और बैल आइकम प्रेस करना ना भूले ताकि आगे वाले हर नोटिफिकेशन से आप तक पहुंच सके दो प्रेंगे तो वैसे तो हमेंसे हर को ही जानता है कि प्रित्वी की शुआ साथ चार आरव साल पहले हुई थी लेकिन मानव विकास केवल इसके इतिहास के छोटे से इससे के लिए माईने रखता है प्रागयती हासिक काल या जो मानव गतिविदी के रिकॉर्ड से पहले और लॉयोग यानि कि आईरनेज है दोस्तो शिकार के लिए बनाएगे औजारो के अविशकार से लेकर खादी उतपादन और क्रिशी में प्रागती से लेकर कला और धर्म के शुरुआती उधारों तक यह विशास समय अवधी लगब 32 साल पहले मान परिवर्तन की अवधी दोस्तो अब हम अपने पहले टॉपिक की बात करने जा रहे हैं जो है लोर पालिवेथिक एज जिसको पुरा पांशाण योग या पुराना पांशाण योग लोर पालिवेथिक एज भी कहते हैं लगब 30,000 इसापूर से 20,000 इसापूर तक फैले और मानो रचनात मक्पे पह पांशाण काल बरस की पीछ हटने था यानि कि हीम्यूक के समाप्ती तक चला जब खेती और धातों के उप्यों को अपनाया गया था यह माना जाता है कि लोर पुरा पांशाण काल जैसे प्रार में पांशाण माना जाता है वर्तमान में लगबग 2.7 मिलियन वर्ष पूर य इसका पहला सबूत पाया गया है जिसमें पत्थर के औजारों बनाने और मानव उप्योग और आग पर नियंतर शामिल है दोस्तों लोर पहली हो लिए थी कि शुरुआत परंपरी ग्रूप से तब होती है जब पहला ग्यात पत्थर उपकरण निर्माड हुआ था और इसलि मिलियन वर्च पहले की साइटों पर पाये गये हैं अब तक खोजे गए सबसे पुराने पत्थर के औजार इथयोपिया में गोना और बोरी और थोड़ी दिर बात कैनिया में लोकाल ले में मिले हैं दोस्तों लोर पहली लिए थिक आहर बड़े आकार के जैसे हाथी गैंड द्रियाई घोड़े और मध्यमाकार के घोड़े मवेशी हिरन स्तंधारियों के शिकार कम से कम 1.4 मिलियन वर्च पहले की एच्यूलीन अवधी की कपत पर आधारी थी उस्तों अब हम बात करने जा रहे हैं होमोनेस के उद्धे की जिसमें निजले पूरा पाशान काल के दो पार में बात करें तो उसमें अक्सर एच्यूलीन हैंनेक्स और क्लियर चामिल है यह सुझाव देते हैं कि अक्सर प्रारंबी काल के अधिकांश मनिश्य शिकारी के बज़ए मैलाड होने वाले थे वही लोड़ पैलियूलेथिक साइटों को प्रारंबी के अम्मत्य प्लिस गया था वही दोस्तों यह भी माना जाता है कि वर्तमान में होमोरेक्टस की रूप में जाने वाले मानव ने अफरिका छोड़ दिया और लेवन्टाइन बेल्ट के साथ यूरेशिया में यात्रा की अफरिका के बाहर सबसे पहले अभी तक हो जा गया एच्वन एरेक्टस एच्वन एरेक्टस साइट जो लगबग 1.7 मिलियन वर्ट्स पहले की है उबैदिया गली सागर के रिफसित है एक और प्रारंबिक एच्वन एरेक्टस साइट है जो 1.4 से 1.7 मिलियन वर्ट्स पहले की है वही दोस्तों अगर हम इस से जुड़े कुछ स्थलों की बात करे जॉड़न में एंसोडा लॉइन स्प्रिंग वही तुर्की में सहरमुज और कल्टे पेस है दोस्तों अब हम बात के निजारे मिडल पे लिए थे के जिसको मद्देपूरा पांशाण काल भी कहते हैं लगबग 2,45,000 वर्षपूर वह समय है जब हो वो सैपियंस नियंडर थ हैलन से सहीत पुरा तनमानव पूरी दुनिया में प्रकट हुए और फले फुले हैंडेक्स का उप्योग भी जारी रहा लेकिन एक नए प्रकार के स्टोन टूल किट को मॉस्ट रियन कहा गया जिसमें उद्देश्यंपूर रूप से त्यार कोर और विशे फलेक टूल शाम मिलता लेकिन शिकार और इकठा करने की अधी विदियो के भी इस पश्च परमाड मिलते हैं दोस्तो 55,000 साल पहले तक पुरातन मानव अपने बुजर्गों की देबाल कर रहे थे जैसा की लौ चैपल ऑक्स सेंड्स जैसी साइटों से पता चलता है नर्बक्षण के कुछ प आदुनिक मानव वेभारों की शुरुआ दक्षडी अफरीका के होवो जिन स्पोर्ट स्टिल बे इंडस्ट्रीज में की गई जिसकी शुरुआत शायद 78,000 साल पहले हुई थी और अफरीका को एक दक्षडी फैलाव मार के साथ छोड़ दिया गया था दोस्तों अगर हम मद्धे पाशाण यू की उपकराण की बात करें लगबक चार लाग और दो लाग साल पहले पत्थर प्रद्योगेगी में नवचार की गती बहुत कम तेज होने लगी थी इसी समय की शुरुआत तक हैंडेक्स उतक्रिश शेल कोशल के साथ बनाए गए ग चास हजार से दो लाग वर्षों तक सापित किये गए थे दोस्तों अक्सर मद्धे पाशाण यू के टूल किट में अंक शामिल थे जने भाले बनाने के लिए शाफ्ट पर लगाया जा सकता था जब अंतता चोटे बिंदू बनाये गए तो उने डॉट स्तीर और अन्य प्र यूग है उसके शब में अफरीका से विभिन प्रकार के टूल किट शामिल है और टूल किट भी है जिने आम तोर पर यूरोप में मद्धे पूरा पाशाण काल के रूप में जाना जाता है ये टूल कम से कम 50,000 से 28,000 साल पहले तक चलते थे अफरीका में मद्धे पाशाण यानि कि अपर पाशाण के जिसको उपरी पूरा पाशाण काल कहके भी संबूदित करते हैं 40,000 से 10,000 वर्ष पूर दुनिया में महान संक्रमड की अफ़धी थी यूरोप में नियंडर तल 33,000 साल पहले समाप्त हो गए और गायब हो गए और आधुनी मुनिश्यों ने दु में ज्यादतर यूरोप में उपरी पूरा पाशाण काल को पांच अती व्यापी और कुछ हद तक छेतरी रूप में विभाजित करना पारंप्रिक होगा जो पत्थर और हड़ी के उपकरण सयोजनों के बीच अंतर पर आधारी थी वही दोस्तों इस काल की उपकरण में और के लिए बनाए गए उपकरण थे दोस्तों इसके अलावा लगभग 21,000 साल पहले कपड़े बनाने के लिए संभवा तहा पहली आँखों की सुईयों सहीत कलात मक और काम करने वाले उपकरण दोनों प्रकार के लिए हड़ी सींग, खोल और लकड़ी का का काफी हद तक उप पक्ष होते हैं, उनको प्योक अपचारिक उपकरणों की एक आश्चेर जनक श्रिंकला बनाने के लिए किया गया था, विशिष्ट उदेशों के लिए विशिष्ट व्यापक प्रसार पैटर्ण के लिए बनाएगा उपकरण, उपरी पुरा पाशाण कालीन, जीवन शहरी उपरी पुरा पाशाण काल के दोरान रहने वाले लोग घरों में रहते थे, कुछ विशाल हड़ी से बने होते थे लेकिन अर्थ भूमी गत, डग और इसको कहते हैं, फट्ष, चुला और हवा के जोकों के साथ, अधिकान जोपडियां, शिकार विशिष्ट हो गया, और प उपरी पुरा पाशाण काल के दोरान दिखाई देता है, और अब तक बिना दोहन वाले छेत्रे जैसे रेगिस्तान और टूंडरा में चले गए, दोस्तों अगर हम अपर पहली ओटिक एच के अंध के बारे में बात करें, तो इसका अंध मुखी तोर पे जलवायू परिवर्तन के काराण हुआ, गलोबल वामिंग जिसने मानवता की खुद की रक्षा करने की शमता को प्रभावित किया, पुरा तद्वीदियों ने समाय जलेट खतेरो, मोरको में ग्रेट डेस पिजनस, आस्ट्रेलिया में मौंगो जील, या डेवलेस लॉयर, जापान में सुनगावा, जोर्जया में जूजवाना गुफा, चीन में यूचनन गुफा, अमेरिका के डेजी गुफा मॉंटे वर्डे में स्थित है, तो दोस्तों आज हमने पहली उलेथिक एज पुरा पाशाण यूग और इस यूग के तीन काल के बारे में इसके टाइप्स के बारे में बात किया और इससे जुड़े कुछ स्थल के बारे में भी जाना इसके अलावा भी दोस्तों इससे जुड़े कई स्थल है और अफशेश हैं जिसको प झाल झाल